है अपनों और आपके सफेद रहा आप पूर ओर ap gy drugs करते हैं और आपके सफेदह बालों को जड़ना टूटना एक बहुत ही आम समस्तिया है इससे लगबख आज काल HRC कोई परिशान है क्योंगि आजकर इतना strongly और पौूरr रहता है धूल मिट्टी रहती है जब वो हमारे बालों के जड़ों में जाती है तो उसकी वहीं से हमारे बाल टाइम से पहले सफेद होने लगते हैं जड़ने तूटने लगते हैं और बालों की ग्रोध भी रुख जाती है फ्रेंट्स आज जो मैं आपको नुस्खा करना है तो शुरू करते हैं फ्रेंट्स इसनूर्ण के में सब्से वैले हमें लेना है एक शैंपू वो लेना है जो हम Nederland में यूस करते हैं जैसे मैं कलिनिक प्लस कर रह इसके डालने के बाद जो हम दूसरी चीजिस में इस्तमाल करेंगे वो हम इस्तमाल करेंगे फ्रेंट्स एलोवेरा जल फ्रेंट्स एलोवेरा जल का घर में अगर आपके पौदा है अगर आपके घर में तो उसमें से भी जल निकाल सकते हैं नहीं तो आप बजार से भी ऐलो अरज जेल खरीज़ सकते हैं ऐलो जेल के अखा प्रजल एक वरदान के रूप में माना भेलों के लिए आप इसे अबने स्किन पर भी यूज़ तो आपको भूबी अच्छा रिजल्ट टुमिने का तो इसके अंदर हम लेंगे फ्रेंट्स आदा चमच के करीब ऐलोगराजल यह ले रहे है इसके बाद जो हम तीसरी चीज़े सुस्खे में एड़ करेंगे फ्रेंट्स मुए दोस्तों विटामीन एक कैपसुल फ्रेंट विटामीन E का कैपसुल हम इसलिए इसमें यूज़ कर रहे हैं ताकि विटामीन E की मात्रा जो है हमारे नुस्के में जो है बढ़ जाए फ्रेंट विटामीन E आपको मैंने बताए दिया अन कि लिए स्कीन और बालों के लिए कितना सधाना है इसके अन्दर आपको विटामीन E का calcium रिचा सकते विटामीन ऑना निकलेगा यह म मनें कर लिया है इसके बाद सब्सक्रों करेंगे जो है क्ली फ्रेंट्स ग्लीसरीन के अंदर कुछ ऐसी प्रॉपर्टिस होती है जो आपके बालों की जोड़ों में जाकर के जमी हुई गंदगी और तेल होता है उसको निकाल देता है और यह आपके बालों को ऐसा नुट्रिशन देता है जिससे कि आपके बालों की ग्रोध बढ़ने जो है एड कर लेंगे यह देगे दूस्तों लगबाग हमारा नुसका बनकर अब जो त्यार हो चुका है अब हम इसे बस इसे मिक्स करके मैं आपको बता हूँ कैसे आपको अपने बालों में इसे यूज़ कर रहा है तो सबसे पहले इसे मिक्स कर लिजिए बहुत ही जल्दी अपने बालों में आपको इसका यूज़ वीक में दो से तीन बाल करना है जैसे एक से दो दिन रोक कर जैसे आप अपने बालों को शैंपू करते हैं उसी तरीके से आपको अपने बालों में यूज़ करना है लेकिन शैंपू करने का तरीका कुछ अलगोवा थोड़ा सा कु आपको हाथ वाती से दोना नहीं है ताकि ये अपने अच्छे से काम कर सेके इसलिए इसको अपने बालों में जागों को जो ध् explored को झाले दोला लूराब में उसके बाद में आपको अपने बालों को धोले एफ the:「 जशे ह тебя करे लेकिन बालों को आप नेचुरली सूखने दे धूप में आप अपने बालों को सुखाएं और या फिर पंके की हवा में सुखाएं दीरे दीरे अपने बालों को सूखने जब आपके बाल पूरी तरीके से सूख जाएं उसके बाद ही अपने बालों में आप जो भी तेल लगा और आपके बालों का जड़ना भी रुख चुका और सफ्रेद बाल जो हो चुके हैं वो भी फिर से काले होने लगेंगे तो फ्रेंड्स ये नुसका इस तरीके से काम करेगा है आपको नुसका पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर जुरू किजएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आका जुरू प्रेस कर लिएगा दोस्तों थेंकी दोस्तो झाल